नमस्कार, आप देख रहे हैं db news और मैं हूं आपके साथ निकिता मिश्रा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता Pawan Khera जी। आ, सर, जिस तरीके से उदयनिधि जी का बयान आया था, उसके बाद ए राजा का बयान आया है कि सनातन धर्म को लेकर के एचआईवी और उस पर कांग्रेस का स्टैंड क्या है?
कांग्रेस पार्टी सर्वधर्म समभाव में विश्वास रखती है, संवैधानिक मूल्यों में विश्वास रखती है और किसी भी धर्म, जाति या वर्ग की तुलना किसी और से करके उसको नीचा दिखाए या उसको ज़्यादा दिखाए, हम इसमें विश्वास नहीं रखते।
आ, सर, आज Bharat Jodo Yatra का एक साल कंप्लीट हो गया है, तो इसको लेकर के कई सारे कयास लगाए जा रहे थे कि Bharat Jodo Yatra पार्ट टू भी शुरू होने वाला है जल्द से जल्द, तो इस पर क्या कहना चाहेंगे?
अब कयास लगाते रहिए, लेकिन जब कांग्रेस अध्यक्ष निर्णय लेंगे इस पर, जो भी निर्णय लेंगे वो आपसे हम साझा करेंगे।
आ, सर, विशेष सत्र को लेकर के जिस तरीके से चिट्ठी दिया गया था, यहाँ कांग्रेस की तरफ से, इंडिया गठबंधन की तरफ से चिट्ठी दिया गया था, सोनिया गांधी चिट्ठी दी थी, उसको लेकर के आज प्रहलाद जोशी का बयान आया है कि एजेंडा पहले से क्लियर नहीं होता है।
विशेष सत्र में हमेशा एजेंडा क्लियर होता है। प्रहलाद जोशी को अगर इसका ज्ञान नहीं है तो पहले थोड़ा पढ़ लिख कर आया करें।
आ, सर, उदयनिधि के बयान से आ, कांग्रेस मतलब विपक्षी गठबंधन में ही है वो भी, तो इसको कांग्रेस दरकिनार क्यों कर रही है, समझाने की कोशिश करेगी?
आप उनके बयान को कोई तोड़ मरोड़ के पेश करे तो अलग बात है। हमारे इंडिया अलायंस का कोई भी सदस्य किसी भी धर्म, जाति या वर्ग को अपमानित नहीं करता, न ऐसी कोई भावना हम रखते हैं।
आ, सर, आ, एक बयान और आया था प्रहलाद जोशी की तरफ से कि जिस भी मुद्दे पे सत्र में चर्चा चाहते हैं विपक्ष, उस मुद्दे पे मानसून सत्र में चर्चा हो चुकी है पहले।
हमने देखा, हमने देखा अडानी के मुद्दे पर कितनी चर्चा हुई थी, हमने देखा मणिपुर पर कैसी चर्चा हुई थी, फूहड़ मजाक हुए थे। तो इसलिए प्रहलाद जोशी को इस तरह की झूठ नहीं बोलने चाहिए।
शुक्रिया सर।
ऐतिहासिक Bharat Jodo Yatra को आज एक साल पूरा हुआ है। यह यात्रा मीलों और किलोमीटरों में नहीं नापी जा सकती। यह करोड़ों लोगों की मुस्कान, आंसू, उम्मीदें, अपेक्षाएं, अलग-अलग रंग इस देश का, अलग-अलग भाषाएं इस देश की, ये यात्रा उससे नापी जा सकती है। इन्हीं सबसे होते हुए भारत के दिलों में यह यात्रा एक तरह से बस चुकी है। भारत को जुड़ते हुए देखा, Rahul Gandhi इस यात्रा के प्रेरणा स्रोत तो थे ही, जो दृढ़ निश्चय उन्होंने इस 4000 किलोमीटर की यात्रा में दिखाया वो अपने आप में सबको प्रेरणा भी देता है और आत्मविश्वास में एक तरह का एक नया, एक लोगों को सबक देता है कि इस तरह से आत्मविश्वास होना चाहिए। कई देश, विश्वविद्यालय इसमें अब पीएचडी पे भी विचार कर रहे हैं, क्योंकि एक ऐसा ऐतिहासिक घड़ी थी जिसका इस देश में आवश्यकता थी। अभी तोड़ने वाली ताकतें अलग-अलग षड्यंत्र रच के भारत को तोड़ने की कर, कोशिश कर रहे हैं। अभी एक नई इसमें पहल की जा रही है, भारत वर्सेस इंडिया किया जा रहा है। ये अपने आप में लोगों के सामने बेनकाब हो रहा है कि कौन है वो ताकतें और उनकी मंशा क्या है जो इस देश को जुड़ते हुए नहीं देख सकती, जो भारत को नहीं जोड़ने देना चाहती।